नमस्कार विध्यार्तिमित्रानो अगरिकल्चर सायन्स एंड टेकनोलजी या विश्या मदे अपन पाहिला टॉपिक चालुके लिला है ट्रादिश्नल क्रॉप्प मदे आध्तापर कर्यंतक फीट पैडी या पिकांची डेटेल कल्टोबेशन अपन बगिट लेला है आज आपन बगना रहे ग्राउननट या पिकांचै डेटेल कल्टिवेशन घ्राउननट फे ऊल्रसीड क्रोप आ है औल सीड क्रॉप मंजे तेल भी या गटा तेल ही मुख्य पीका है और यह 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 ता डीटेल कल्टिवेशन आज आपन बगना रहे चप्टर नमर वन ट्रादिशनल क्रॉप ग्राउंड नट तलाज बुईमूग असमेंटल जाता शेंगा आपन मनतो बोटैनिकल नेम अरेचियस हाइपोजिया बोटैनिकल नेम कहा है अरेचियस हाइपोजिया फैमिली लेगमनासी ओरीजिन है साउथ अमेरिका क्यों आपन त्याला ब्राजील असे मन्तो ये भहत्वाचा है बोटानिकल नेम आरेचेस हाइपोजिया फैमिली लेगु मनासी लेगु मनासी मन्जे जची शेंग वर गियो जया जला शेंगा लागतात त्या सागड़ायाँची फैमिली कुंती आसते लेगु मनासी लेगु मनासी मन्जे जची शेंगा है जला शेंगा लागतात त्याची फैमिली कुंती आसते लेगु मनासी ओरीजिना है साउथ अमेरिका क्यों ब्राजीला बंतेला मन्तो बोटानिकल नेम मैस्दी पियर ला अंसर इन वन सेंटेंस ला महत्वाचा है हाबाग ग्राउन नट बुई मुग तलाच ओल सीट क्रॉप मन्दला जात जाचा पासों तेल निकत तेल भी आ अपन करा मन्तो नेक्स्ट यूजेस अब ग्राउन नट क्यों एकॉनमिक इंपर्णस अब ग्राउन नट बोग या ग्राउन नट चे उप्यों कुन-कुन त्या कार्णा साटी के ले ग्राउन नट कंटेंट्स फोर्टीफाइव टू-फिप्टीफाइव पर्सेंट ऑईल ग्राउन नट मदे 5-5 तेपांशाओं टके ऑईल सा पड़ते अबजिक्ट्यच्य दुष्टिन अतिश्य महत्वास आच्या है बहुमोगा छा शेंगा मदे 25-5 तेपांशाओं टके अपन तेल भी आ तेल अब या तेल खाड़तो आपन तेया वलाओ त्यायो लाट यच्छा पासून पैंची जाएश ते पंचावन टक्के अईल मिरित ব Yin বિགরང বિંরགག ব বામ বં বત गी और यूजर एज कुकिंग मेडियम येचा पास्टून ओयल मेत आणी महत्वाच वेजटेबल गी मांजे वनस्पती तूप क्यों डालड़ा पंतेला मंतो ये कुकिंग मेडियम साथी कुलिनरी प्रपस साथी यूज केल जाता दोर्रोच अपलो जे खाद्या हे खाद्य प पिटल कर नेल्स मंझे शेंगदाना करन ruins सा आरत काहिए के और अपन पैड़ चाहातो आपन बगतो झातो साथ त्यालक करनेल्स स्यैंगदाना कष रिज़े प्रोटीन के च гол، eating तेछ माथे प्रोटीन सा परसेंटेज जासता है सिटम सा आक हैuard कर समद द काललो अपन कोस्मेटिक सवंदर प्रसाध्ना मधे जातोस वंदर प्रसाध्ना तैयर करने आमधे आज अफ़ीयोगा अंड जातो तेल ग्राउंटेट केक is used as cattle feed as well as manure ग्राउंटेट केक मन्जे भुवाँवगाच तेल काड़ले आंड तर तह चासो पासों राहलेला चोत आस्तो है त JJ देख ऐला केक अपतो अनित्याव 1 गारओन अट history जाना ऐ़ीक अबनेद् नहरा इत्याष पयाम् शरे केंद्गार्श अपतों लिम्बाची पेंडासेल, लिम्बोडी पेंडासेल, हेम आपन वा प्रतस्त पन शेत्रामादे Groundnut wines are fit to cattle Groundnut wines, गुविमंगाचे वेल, वेलाचा उपयोग Wines या शब्दाचा आखते वेल गयाचा Groundnut wines are fit to cattle, जानावराना खाद्यमुननाच दापन 55% oil, ठीक है, oil and ghee are used as cooking medium, dalda, tel, खद्यपदार्द बनो नमद उपयोगाता अंडिर, kernels, shengdana, kernels, अपन स्वारी, kernels are rich in protein, vitamin A, B, B12, oil is used for preparation of soup and cosmetics, groundnut cake is used as cattle feed as well as manure, groundnut wines are fit to the cattle, Uses of groundnut अत्तापन बगित लव, soil, फुर्चा मुद्धा है, soil, groundnut requires loamy and sandy loam soil, loamy and sandy loam soil, रेती मिश्रिच स्वाइल, sandy loam soil माझे रेती मिश्रिच स्वाइल, या groundnut ला loamy soil suitable है, क्योंवा sandy loam soil ही best suitable है, soil should be a fertile and well-drained, जमीन शुपिक असावी, चांगली निजरा होना रे असावी, जमीन पानी साथला नाय पाई जाशी जमीन असावी, इच्छुडी हाव गुड वाटर होल्डिंग कापासिटी, पानी दरुन ठेवनेची चंता ये जमीने मदे, चांगली असावी, खेवी अन्स्टिपी क्ले स्वाइल आर नौट सुटेबल, हाँ बाकी चांगली चांगली जमीन अन्स्टिपी स्वाइल, अपन त्याला घट्ट स्वाइल, जे लगेच घट्ट होते, घट्ट आहे, आचा स्वाइल मदे भुविमोग अपन कल्टिवेट करूशकत नाही करताना अर्थ नियत अतका, त्याला घट्ट एंगा, त्याला घट्ट ऑंडर्ट स्वाइल जमीन अन्स्टिपी स्वाइल अन्स्टिपी स्वाइल, शुटेबल नाई, क्यों आशी काली जमीन असेल्टर अपलाशेंगा जमीनी मुदूं काड़ताना सुधा प्रोब्लेम यूँ शेकतो ताना तर इट इट असीड ट्रोलरंट क्रॉप विद पीच रेंज 5 तु 5.5 असीड ट्रोलरंट क्रॉप आहे, पास थे 5.5 प्रेंद पीच या पिकाला चालू शुकतो पास थे 5.5 प्रेंद पीच आसेल्टर तर त्यामदेज तांगला प्रकारे ग्रोह हूँ शकतो इट इट इस सेंसेटिव टो वाटरलोग्ड कंडिशन इस सेंसेटिव, थे सवेज शीला है, तर वाटरलोग्ड कंडिशन जार जैमेनी मध्या पानी साटूर त्यामदेस रहती सूटवल नहीं जर जैमेनी मध्या पानी साटूर रहता सेल्टर सेल्टर तर त्या खेंगा उल रूटिंग आप drugs शेकता मंजे शेंगा कुजुन जाओ शक्तात पाणी जास्तका साटुन रहील तर हाँ प्रॉब्लिम यूँशक्तो स्वाइल मदे दोन मुद्धे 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 वेगड़ा है दबागा आगोदर बगीटला पेक्षा छुद्या हेवे अन स्टिपीकले स्वाइल हार नोट सोटेबल इद अन्सेटीव तो वाटर लॉग कंडिशन बाकी छे पॉइंट्स आपन आगोदर बगीटले ल्या स्वाइल ची वहीशिटा है त्या प्राकारा मदले साहे ग्राउनट रिक्वायर्स लोमी आइन सैंडी लो मार प्राकारा म्ध्यिक्या घ्राउनट रिक्या प्रांट रिक्वायर्स आपनौए कंडिशनी लीन इंयıyla कंडिशनले ग्रोख होनार पीगा है आगुदर्चे आपन पीक अब गीटली तिर फीट हे टेंपरेट रीजन ला ग्रो होतो पैडी हे ट्रोपिकल कंडीशन ला ग्रो होतो आणि हे ट्रोपिकल पन आणि सब्रोपिकल पन कंडीशन ला ग्रो होतो आवरेस टेंपरेचर रेंज is 24 to 33 degree Celsius सामानने तापमान आवरेस टेंपरेचर किती पाईजे 24 to 33 degree Celsius frost and drought condition are harmful frost दव धुखा असेल अनि दुषका इस्थित्य असेल drought condition असेल तर तेपिकाला हनिकार कसत या मदे पेकाचवाट सांगली होत नाई annual rainfall requirement is about 500 to 1250 mm पाउस टेपाँश पाउस पाउस पड़तासेल तर तेपिकाला भाईदया चाहे या दार्मेन बाउस असेल तर पीक सांगल्या प्रकारे ग्रोथ टेंपरेचर रेंज 24 to 33 degree Celsius आणि एन्युल रेन्फॉल है तो पास्षिते बाराशे पन्नास मिलिमेटर चा दर्मानास सावा इस अ ट्रॉपिकल क्रॉप बट अल्सु ग्रोन इन अ सब्रॉपिकल रीजन आवरेज तेम्परेचर रेंज इस 24 तो 33 डिग्री सेल्सियस रॉपिकल रेन्फॉल रेन्फॉल रेक्वार्मेंट इस अबावड 500-1250 बिलिमेटर प्रिपरेटरी टिलेज ग्राउनट रेक्वायर्स प्रिपरेटरी टिलेज मन्जे काई आपन पूरो मशागत बगिटलो तो यह चामदे जमीन तायार कोरूंगे टली जाते पेर नी पूर्वी तेला आपन प्रिपरेटरी टिले जासा मन्टलो ग्राउनट रिक्वायर्स डीप लूज और फाइन सीडवेड ग्राउनट साथी डीप खोलवण वुशित शीडवेड असना गरजेचा है जमने मदे लागने साथी लूज सीट बेडास न गरजेचा है कटिन कउंपक्ट सीट बेडास तो प्रक्राकारा मदे आपेक्षेतास अपनेल उत्पादन मिलत नही प्रिप्रेट घ्लेज मदे कम कौंती काम करतो अपन बगीत लोत पाटी माँचा बाखामादे तेच मुद्धा हेट गिववन डिप लॉइंग एक खलू और नांगर निकरतो पॉलरड भाई 223 क्रोसवाईज हैरोइंग 233 कुलवाचा पाया देतो वित नौर्वेजन हैरो भगितो नौर्वेजन हैरो मेंजे तेला अपन मन्तली चाहतली तवास तवास चाकराचा डिस कास तन मनून तेला नौर्वेजन हैरो मन्तली चाकराचा हैरोब्रॉब्रिट Consiglas हैरोईंग खिवुशकतो आणी जेमिन या हैं ुरून गियुशकतो त्या में दीप लूज आण फाइन सेट बेड़ा पन तयार करने दूशक्तों यह जाले प्रिप्रेटरी तिलेज लक्स ताले प्रिप्रेटरी तिलेज वांजे पूर्व माशागत त्या अंतर स्वयिंग सीजन एंड टाइम खरिप खरिप मन्जे आपन तयाला पाउसला मन्तो स्वयिंग सीजन मन्दलतर खरिप आणी टाइम मन्दलतर अक्चुल मन्थ अपलेला कुटल्या माइना मदे पेरनी कराई चे ते लिहाव लागना खरिप लास्ट वीक ओप जून टो फस्ट वीक ओप जुले खरिप जाता पाउसला चे शुरुआत जहली आसता जून चा शेवड चा आटोडयात क्यूं हाँ जुले चा पाईले आटोडया मदे आपन पेरनी करूशक तो खरिप सीजन मदे आणी समर सीजन मदे समर सीजन लापन हाँ बवह मुग लाऊफलाा जातों समर सीजन मदे जानेवरी टू फेवरी माइना मदे तो पेरला जातो शोयंग सीजन आटाइम काला उधी आपन दक्साथ ठवाववलागेल स् håéळिंग मेफल भीर्ना के सायन पेर निक करूट आपन तो डीली पतदता हाँ तो डिबलिंग मैंजे टोकन पद्धत आपन जब इन वरती हो लोगे तो ठारवाय का अंत्रा होते हैं तेचा मदे बी अटाकर जातो और मुझा उतो तो तो डिबलिंग मेथड असा टोकन पद्धत असा मन्टला जातो तराना तर सिड्ड्रेड ऑगा एच आम्ने खरी फैन्सॉ मेंटाँ मैथडड उतलिंग और डिबलींग फ्रॉzahlक तो सिड्रेट में हैच अमादे इर्यक्ट वरती साथी उस्टे के हो पने हवायते की जो है और ओक्यां और उपंडि शेण तो पूर्ण शेंगा सही जमीनी मदून उपसुनेतो तेला इरेक्ट वाराइट्या समन्टल जातो इरेक्ट मंजे अपन तेला उप्ट्या बोयमुगा समन्टो जो उपटल्या नंतर पूर्ण बोयमुगाच्या शेंगा सही जमीनी मदून सगड़ा शेंगाच्या सही तो सिदेट आए शम्बर्थ 21 60, 80 kg पर येक्टर पर अध्या कोई सिडरेट वागा इरेक्ठ वार आइटी 100,烏कटर 120 kg पर येक्टर सेमीИ 스्रैडिंग वार आइटी 80, 120 kg पर येक्टर क्यों 80, 80 mm kg पर येक्टर स्प्रैडिंग वार आइटी 60, 80 kg 90 kg पर येक्टर श्प्रेडिंगवाराइटी आजिए 1 techniques per hectare 50 per hectare श्प्रेडिंगवाराइटी श्प्रेडिंगवाराइटी साथ ते 90 kg per hectare लक्षादाल सिद्रेट लक्षाठेवा महत्वसा आहे ठाणन्त स्पेसिंग इरेक्टवाराइटीच स्पेसिंग बागा 25 to 15 cm और 30 cm अपार्ट बिट्वेन तू रोस इरेक्ट वाराइटी साथी 25 ते 15 cm 2 ओडी मदला आंतर 25, 2 जाड़ा मदला 15 cm सेमी स्पेडिंग वाराइटी साथी 45 to 15 cm 2 ओडी ते 15 cm 2 जाड़ा ते 15 cm स्पेडिंग वाराइटी साथी 16 इंटो 15 cm साथ 2 ओडी तिल 15 cm मुझे 2 जाड़ा तिल अंतर स्पेशिंग वाराइटी जासता है स्पेशिंग काया है कमी आसता लाक्षाठी वाराइटी स्पेशिंग जासता है पर तेचा मदला स्पेशिंग का सासता कमी आसता है रिलेशन तुम्ही लक्षात थेवा समझने साथी आणि तुम्हाला हाट टेक्निकल मुद्धा लक्षात रही त्यान अंतर सीट्रीट्मेंट ग्राउनर्ट मदे भुव्मेंगा मदे कौन-कौन त्या सीट्रीट्मेंट के लिए दाता जसा आपन फीट मदे बगिटलीला सीट ग्राउनर्ट मदे कौन-कौन-कौन त्या सीट्रीट्मेंट के लिए दाता बगा ग्राउनर्ट सीड आर ट्रीटेड वीथ राइजवियम कल्चर अट देरेट अप 250 ग्राम पर 10 kg अप सीट तु इंक्रीज नायक्रोजन पिक्सेशन दा किलो ब्यान जर ग्राउनर्ट चीट प्रामान वार्ट नात्राच स्थिरिकरन चांगला प्राकारी करतात राइजवियम कल्चर राइजवियम स्पेसी साहित त्या मोट्ट्या प्रामान जयमनी मदे नात्राच प्रामान वार्ण उता जर अपन ग्राउनर्ट ला राइजवियम कल्चर चीए ट्रीटमेंट के ल थीरिखेटेड वित अग्रेशनगा थायरम अग्रेशन थायरम।दल अत्ति दू महें दोन नमकट वाच्छा सीय ट्रीक्त savez मेंand मदे आहिद चानंतर इरिगेशन विचा मदे आउरेज वटर रिक्वार्मेंट रेंज बिवीन 450-650 mm इरिगेशन मंझे पानी देन या पिकाला सरासरी पानी किती लागता चार्चे ते 5.6 mm पानी लाइप साइकल कंप्रिट होना साथी लागता इन खरीब सीजन इरिगेशन इस गिवन एकोर्डिंग टू रेंपॉल इन खरीब सीजन मंदे पानी देन देतो आपन देन है सर्वसवी कशावर्ति आउलों मुना है पाउसावर्ति पाउसर समधार पर पड़ला तर पाणी देने चे आवशकता नाही इन समर सीजन एट टू टेन इरिगेशन आर गिवन अनी उनालाया मदे आपन लागनी पसं काड़ने परन तेला आठते धावया पाणी देतो माजे आठते धा पाणी लागता उनालाया मदे जर बही मुख्येला तर भाचण होग मैं ट्या स्घीज स्टेज आपते छाई त्या स्टेज लाणी घर जेच आए त्या स्टेज पाणी ते शारी स्टेज नालाया अन्न पाणी घर चे चाईच लीका. लक्स ठ्वा के ग्राउनट हे पीग येचा मदे फ्लाउरिंग वर्ति हो पने फ्ल कुट लाखती हैं अपने वियानरों, तैयर होती झेमें अदे फ्लाउरिंग वर्ति होती। लक्सर ताले पन्य फ्लावरींग वर्ती होत्या होत्यु फुले वर्ती उतता अनि फ्ल्कुट dai ,ןखाय में जमिनी मादे तैयर होत्य ülखा असे का होते बागा, यह चा मदे ज्यावला फुले तैयार होतात, फुले तैयार दाले कि त्या अनंतर फर्टलाइशन होता, फर्टलाइशन जाले कि ओरी इलांगेट होते, ओरी ची साइज वाडते, त्याचा मदून एक फिलामेंट बाहर पड़तो, फिलामेंट तो जमेनी सब्सक्राइब 모습 को निसल्तर्पषर करिवते बत्रिवाइब ट्यूब आ, expanded, ट्यूब आ है, ट्यूब ओहरी पासुन जमेनी चा दिशेने जाते आनी जमेनी मदे परत पेक फोर्मेशन मोट्ट्या प्रमानात होतासते अपलेला कशा मदे बागाला में एते, ग्राउनड मदे बागाला में एते जै पेक फोर्मेशन आहे, त्या पेक फोर्मेशन ला काय मंडला जाता आरया सुट्न होता ूर्ब आसल जमेनी मदे जै ओहरी पासून अत्तीशे महतवादस आहे इरिगेशन लाग्षाताल, क्रिटिकल ग्रोस स्टेजेस पेक भॉर्मेशन स्टेज, फ्लावरिंग स्टेज और पॉर्ड डेवलोप्मेंट स्टेज त्यान नंतर इंटरकल्टिवेशन इंटरकल्टिवेशन मंझे का है? इंटरकल्टिवेशन मंझे उब्या पिका मदे पिकुगून आले नंतर आपन जी काय काम करतो तेला इंटरकल्टिवेशन आस मंठल जात दे क्रोप इज जन्रली गिवन वन हैंड विडिंग और टो हुईंग बिफोर पेक फॉर्मेशन वन हैंड विडिंग एक वे भांगलनी आपन करतो आणि दोन वया कोड़ अपनी करतो बिफोर पेक फॉर्मेशन हाशब्द महतवाचा है बिफोर पेक फॉर्मेशन पेक फॉर्मेशन मंझे जेमनी मदे आर्या सुट आईचा आगोदर ही आउपरेशन काराईचा है आर्या सुट तद त्यावल अजर अपन कोड़ अपनी केलियन जे आर्या सुट लेले से त्या कट जालिया तर खाली शेंगा तैयर होनार ना हीद महनून बिफोर पेक फॉर्मेशन हाशब्द वापर लेला आहे मंजे त्या बाहंगल नी करता ना जे आर्या तुकट जालिया तर परत फुट शेंगा लागो शकत नाही हर्बिसाइड सच आज अल्याक लोर इस इपेक्टिव फॉर वीड कंट्रोल अर्थिंगा पॉपरेशन इस गिवन फॉर्टिंगा मोट्टिया प्रमों डेवलोप खोद नाही ओप्रमों अर्थिंगा पॉपरेशनłby असवा अशया पूर्ण बॉर्टिंगा पॉपरेशन अर्थिंगा ही इन इरेक्ट टाइप वराइटीज, ड्रम रोलिंग इस क्यारिड आउट फोर इजी पेनेटरेशन अप पेग्ज इन्टु स्वाइट इन्क्रीज फिप्टीम परसेंट इल्ड अप ग्राउंड नटु अथा इरेक्ट टाइप वराइटीज मंझे काई सांग इटलो थी तुम फ्लावर सेतात मैंझे फुले लागतात, फुले लागले अलान्त फिलामेंट ओरी इलाउंगेट होते हैं, ओरी इलांगेट जाली, जाली के एक फिलामेंट जेमेनी चा दिशे न जातो, मग जर इरेक्ट टाइप होराइटीज उन्चीला च्यास्त गेली आसेल, आणि तो जावू शकत नाई तेज उन जेमिनी आणि तेचा मदे अंतर पड़ता मा आशा वहला ड्रम रोलिंग ओपरेशन आपन कोरतो मा ड्रम ड्रोलिंग मदे काय काराईचा तो दोंशे लिटर चा मोकला ड्रम तो तेचा वरू फिरोल जातो मोकला ड्रम आशा कियले के काय होताँ तेज जेमिनी चा दिशेन जेमिनी मदे जास्त जाताँ आणि तेट शेएंगा लागताँ जे जेमिन आणि जो फिलेमेंट आए पेग जाहे तेटल आंतर आस्त ते आंतर या ड्रम रोलिंग नामदे वाड गोड़ू नियते आशा पद्द चीज़ज़र अपरेशन अपन इरेक्ट टाइप वराटेज मेदे केल तर वाई आसा मन विचारल जाखत वाई एम्टी ड्रम रोलिंग ओपरेशन शुद बी दन इन ग्राउंड नट बिकास तु मैक्जिमाम पेनेटरेशन पेगस इंट वह एक्टी इंटर कॉपइशन मदे तै अंतर इंटर कॉपिंग इंटर कॉप्इशन मंजे आंतर मासा नट इंटर कोंपिंग मंजे आंतर पीक कोन कुंतिं जहना रापन भुह मघवर अं चावार बाजरा मेश आर ग्रोन आज इंटरकोप विद ग्राउनड जो आरी बाजरी क्यों मका है आपन तेचा बर्व इंटरकोप करूशक तो बुविम गावर पर क्यों आपकोटन कापुस है प्या है सिस्यामा माहे ताननतर सनप्लावर है क्यों ग्रीन ड्राम मंजे मूग सनप्लावर सूर्य ताननतर मैन्योर्स और फेटलाइजर्स मैन्योर्स बगार रेन्फेड क्रॉप आसेल पाउसावर्तिय अउलूम मंजर भुविमूं गेटला आसेल तर या पॉयम किति लागतर 10 टन्स पर एक्टर नाइट्रोजन डोस 10 kg नाइट्रोजन 20 kg फोस्परस पोटेच्ची काई नाइट्रोजन पैंकोतिन दूआट्रोजन दूसेल्यों पॉस्पर नाइट्रोजन 20 kg घयाukप पोस्परस पर एक्टर फेक्रफ नोहीं लागषा थेव्यों सेल दूस बंढ़ एक्टर नाइट्रोजन 50 kg फोस्पैंड पर एक्टरेच्चाइज पोटेची काय आवो शकता ना ही, कशाला हे इरिगेटेड क्रॉप साथी, इरिगेटेड क्रॉप साथी पोटेची आवो शकता ना ही, तेमा यवडाज तोस तुमी जरी लगशाथ्यो लातरी चालतू, क्यों 20 जरी ली लातरी पन चालू शकतू, त्यान अंतर यह पिकाची काड़नी कदी कराईची The time of harvesting is determined on the basis of following science of maturity काड़नी करना है कसा आपन उलकुशकतो तर science of maturity पिकाची science काया है पकवतेचा खुणा काया है त्यानुसार पिक कदी काड़नी लाले त्या आपन उलकुशकतो पहिले बगा कसे उलकायेत्गाची यह उलकुशह आटनी लाले अलक आतीशे महत्तवाच्ル जर आपन योग्युवेला काड़नी के ली नहीं तर मुट्या प्रमात मैचुरेते पूर्विक काड़नी के ली थर्पन नुखसान हो शकतअ आणि मैचुरेट नंतर केले तरीपन अपल्या वुद्पद्रा मदे घटी युशकते क्वालिटी मेंटेन्ट रहुशकत नाई त्यामा कार्णिक योग युवेला करना अतिशे महत्वाच आहे साइन्स ओप मैचुरेटी बगा योलोइंग ओप ल्यूज योलोइंग ओप ल्यूज पान प्यूड़ी पड़ता था शेकंड ब्लैकनिंग ओप इनर साइड ऑफ दे शेल शेल मंजे टलफार टलफार शेंग अपन वर्चा जो कवरिंग आहे शेंगा फोड तो शेंगा फोड अगले असतील ड्राइंग ओएल आगले असतील ट्या रनांतर हडणिंग ओप भॉड्स आत्म देल शेंगा अपनेश थानग आपकत वगा ओलेया शेंगा सेल तर अजुन तवह जो यह पानेल स्प्रम आंड ज आसते जांस आने अनि मैच्चुर दा लिके जेमदे पानेल स् तो बगा आहा नाचरल कर राला त्रापन 15 तो बगा 15 अनत रेड कलर राला त्रापन तो यो गिवहीला काड़नी लाले असा समझुशक्त आनी क्रोपेज सम्झात्ये किती दूसामादी वहराइटी काड़ आए चम्बर दूसाचे एक्षेवीश, एक्षेचाई, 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 किती दूसाचे वहराइटे त्या वरून काड़नी अपन ठरूँ शक्तो पहले महतवाचा कोना yellowing of leaves, blackening of inner side of the shell hardening of pods, development of natural colors of kernels, that is red color and crop age हे maturity sign महतवाचा है त्यानंतर actual harvesting आता maturity signs आपन बगेट ले पकवाता थरू ली कि त्यानंतर आता काड़नी के शिकाराच बगा after judging the maturity by above criteria harvesting is done by pulling the wine from soil with pods in erect and semi-spreading variety pulling the wine, pulling wine मन्जे wet त्याजा वेल उपसुन आपन काड़नी करू शक्तो pulling the wine from soil जया मेने मदुन तो वेल उपटून तेजी काड़नी करू शक्तो in case of spreading varieties spreading जर पसरी वाराइटी आसेल तर harvesting is done by plowing the field and collecting the pods plowing करूंग, shallow flowing कराइचें अपने खोल वर ना अंगर निकार राइचें नाए फक्त शालो flowing कराइचें आणी आपन त्याचा मदे जेकाई पोड साहे त्या सर्चिंग पोडस इन्दस्वाइल आपन छेंगा परत जमीनी मदले त्या विर्जू शक्तो कराइचें दोन प्रकार आपन बगिटले, pulling the vines, plowing is done in the field and collecting the pods from the soil हे जाला, harvesting, actual harvesting procedure बगिटले आपन harvesting मदे maturity sign महतवाचें त्यानंतर, actual harvesting procedure महतवाचें आहे त्यानंतर, varieties बगा, erect और bunch type मदे कौन-कौन्थय वर्राइट है, erect वर्राइटले, bunch type वर्राइट है अपन महतवाचें TMV2, TMV7, TMV9, TMV11, JL24, अपन JL24 ला काय महतवाचें पुले प्रगति, JL220, कोकन गवरोव, ह्या महतवाचे, varieties आहेत सिमी स्प्रेडिंग मदे, कोपर गाउन नॉमबर 1, TMV6, TMV8, TMV10, AK-8-11, spreading varieties, पसर नर्या वर्राइटी, कराड, 4-11, TMV1, TMV3, TAG-24, TAG-303 लक्षा दाल, या varieties आहेत, या varieties चीन आवाएत, ये तुमाल आशे, सगया ये चा मदले महतवाचे, 223 तीन आवो तरी प्रत्ते खेजा मदले लक्षा ठ्थ्यावावी लागति, लक्षा दाल, वर्राइटी चा भाग, इरेक्ट वर्राइटी, सेमी स्प्रेडिंग वर्राइटी, स्प्रेडिंग वर्राइटी, मदले वर्राइटी, तुमाल ये वस्तित लक्षा ठ्थ्यावावी लागतिल, मैस दे पेर लावी चारल जाओ शकता, अब्जेक्ट्व ग्राउंड नंत मैं ग्राउंड नाढ़ुषद कर से indeed जन्हेम खाविश्ट कर दफ sentences जन्हें महत्वा चे पेस्ट आहिए ब कि fingerprints पेस्ट खें। मत्हें अपने महत्वा चेप्ष प चेढ़ुषद कर दिम्हें पेस्ट बागो सिरे 민주िक दफ सिसे प्रूड पूमनी लिपस्टिक ला зовут ले लिपस्टिक लावनारी अडि आपन तेला मत्वह ज Oxygen लिपस्टिक लावनारे अड़ी अड़ी अड़नों ओ से मतोच दिसीज ऑफ ग्राउनड भागा लिप स्पाट त्याला स्टिक का डिसीज मंदला जात ती होल रॉट्राट मंझे खूसन स्टॉसन लिप्षए सच अध्याो मदलना सुर्वोर्टिला एफर भोग या क्या आपन धिचा नीचुर अपडयामेज का आई तरही है अपर क बाइलन दा पाना मदला रस्योशन गेता को बड़ा पाना मदला अनि तेपर पीवले पड़ता तो वाल उन जाता मेजर डामेज़ा सिल्टर मेजर अटेका सिल्टर आनि कोंट्रोल मेज़ा स्पेद क्रॉप फित फास्पमीड आपन जर इचा उते स्प्रेके लटर इफेक्ट्वली इसा कोंट्रोल मेव शुकते तेयांता रूट ग्रभ हुमनी आपन तेला मनतो ग्रभ फित अन् रूटलेट अन नूडल्स एन्टाय ए आणि जाड़ वालून जाता कोंट्रोल मेजर सिट्रेट्मेंट विद्ट क्लोरोफायरिफास 20 EC और स्वाइल अपन सिट्रेट्मेंट जर क्लोरोफायरिफास केली तरी पन हे इफेक्ट्वली आपन कंट्रोल मदे आनू शुकते क्यों आ कार्भ फिरांच ग्रानुल जेमिन अब टाकली तरूड़ ग्रोफ एफेक्ट्वली कंट्रोल मेजर सिट्व लिपरोलर क्यार्फिलर रोल्स दिल्यूस और रिमेंट फिडिंग अन ग्रीन टिशू क्या जात्त पान खात पान खात ला लिपरोलर असा मंठ्टल जात यह अच्छावर ती पन क्लोरोफायरिफास 20 इसी आपन इफेक्टिवली यूज करू शोकतो कंट्रोल साथ त्यांतर पॉलोर रॉट बगा डिसीज बगा कॉलोर रॉट कॉलोर हे लाइट साइडी सोयल मोदे एचा आ अट्या प्रमानता पल्याला बग बगाला में तो आणी सिम्टम्स काई इमर्जिंग सिद्लिंग्स आर योलाइग और राइग जे लाहन रोपो सिद्लिंग्स आएट यगदम प्यूवी पड़ लेल दिसता तान वालन जाता आसा जाहले तर्टेचा वर्ती कॉन्ता डिसीज आए कॉलोर रॉट आहा डिसीज आएस आपन मनुशकतो आणी जर अपन स सिट्रिट्मेंट विथ और्गानमर्कल फंगिस साइडा ग्रेस आएसन क्यों मुझेज आवार थायरम चीज़र के ली दोनते चार ग्राम पर के जॉप सीट तर्हा डिसीज येतना ही कॉलोर रॉट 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 रेडिश ब्राउन डिसकलरेशन रॉट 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 यह चाम अदला महतुवाच आहे टिक का तयालाच स्लिप स्पोट डिसीज गारा सेमतल जाता हाँ आपन बार्यापकी बगिट लेला हे सिम्टम्स भगा सर्किलर और इरेगुलर डार्क बॉल्न स्पोट गोल, सर्कुलर के मां, इर्रेगुलर, डार्क, ब्राउन कलर चे स्पोट अपलेला बागाया में तात, सारॉंडेड बाई यलो रिंग, आनि चला तेचा बहुत नी जर यलो रिंग आसे, पिवी रिंग आसेल, तर तो टिका है सापन गुशक तो, आनि परत्य ब्लैक कलर चे प सल्पर फाउडर सल्पर चा उप्योग करा, अट द रेट आप 15-25 केजी पर हेक्टर, 15-25 केजी सल्पर हेक्टर ला वापरा, सल्पर चा वापर के लासता, इपेक्टिवली आपन टिका डिसीचा कोंट्रोल करूशक तो, लक्षा ताल, हे महत्वाच डिसीज आहे टिका, ब्राजील अबन बगिटल, एकोनोमेक इंपोर्टन्स बगिटल, स्वाइल बगिटल, लाइट टू, सैंडिलोम स्वाल बेस्ट सुटेबल, क्लायमेट बगिटल, ट्रोपिकल और सब्रोपिकल क्रॉप आहे, ट्यानंतर, प्रिप्रेटरी टिलेज बगिटल, स्वेंग सीज बगिटल, टाइम बगिटल, खरी पानी, समर सीजन, सिडरेट बगिटल, ट्यानंतर, सीट्रीट्मेंट बगिटल, मैन्मेस फर्टिलाइजर, ट्यानंतर, इरिगेशन, इंटरकल्चिरिंग ओपरेशन, इंटरकॉपिंग, हर्वेस्टिंग बगिटल, हर्वेस्टिंग मदे त्यान अंतर वाराइटीज बगितले येचा मदे महतवाच वाराइटीज कुन कुन त्याच आपन केला त्यान अंतर येचा मदे महतवाच पेस्ट आने डिसीज बगितले कुन कुन त्याच पेस्ट आयतका त्यान वाराइटी अंतर येचा मदे येचा येचा मदे र हलावता येचा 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 इरिगेटे कंडीशन ला तीस पुन पर एक्टर उत्पादन मेद और इस्प्रेडिंग भरायटी ला 15-17 क्विंटल पर एक्टर उत्पादन मेद इल्ड बगा परतेक वे लक्षाठ्यवा इरिगेटेड कंडीशन ला 30 क्विंटल पर एक्टर रेंफेड कंडीशन ला इरेक्ट वरायटी ला 8-10 क्विंटल पर एक आई का अनिकाई शांग का स्थिलतर तुम्हें विचारू शाकता धन्यवाद